अस्सलामुअलैकुम, कैसे हैं आप सब। आज मैं आप लोगों के साथ chicken shawarma की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। तो चलें अपनी इस रेसिपी को स्टार्ट करते हैं।
chicken shawarma बनाने के लिए चीज़ें ले ली हैं। हाफ़ टी स्पून लहसुन और हाफ़ टी स्पून अदरक का पेस्ट ले लिए। Half teaspoon red chilli powder, one teaspoon नमक, वन टीस्पून कुटी हुई लाल मिर्च, हाफ़ टी स्पून हल्दी, वन टीस्पून गरम मसाला, टू टीस्पून टिक्का मसाला के ले लिए। chicken ले लिए, टू टीस्पून योगर्ट के ले लिए, वन टीस्पून लेमन जूस, सिरका ले लिए, कुकिंग ऑयल ले लिए। सबसे पहले chicken तैयार कर लेते हैं। बाउल ले लिए, इसमें chicken ऐड कर देंगे, लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड कर देंगे, टू टीस्पून योगर्ट ऐड कर देंगे, वन टीस्पून लेमन जूस की ऐड कर देंगे। स्पाइसेस जो ली है वो इसमें ऐड कर देंगे। स्पाइसेस जो है वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। इसे मिक्स कर लेंगे। वन टीस्पून वाइट विनेगर की डाल देंगे। दोबारा इसे मिक्स कर लेंगे। फ्राई पैन ले लिए, सिक्स टीस्पून इसमें कुकिंग ऑयल के डाल दिए। ऑयल जो है गर्म हो गया है, इसमें chicken ऐड कर दिए।
chicken तैयार कर लेते हैं। chicken जो है वो तैयार हो गया है, इसे निकाल लेते हैं। सलाद तैयार कर लेते हैं। हाफ बाउल बंद गोभी का ले लिया, स्लाइसेस में कट की हुई शिमला मिर्च ले ली है, स्लाइसेस में कट किया हुआ प्याज ले लिया, स्लाइसेस में कट किया हुआ खीरा ले लिया, स्लाइसेस में कट की हुई गाजर ले लिया, हाफ टी स्पून काली मिर्च की ले ली है, हाफ टी स्पून नमक की। सारी वेजिटेबल्स को बाउल में ऐड कर देते हैं। मेरे यूट्यूब चैनल का नाम tasty bite kp है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, उसके साथ जो बेल का आइकन है उसे ज़रूर प्रेस करें ताकि आप लोगों को मेरी हर नई आने वाली वीडियो मिल जाए और आप लोगों से मेरी कोई भी वीडियोस मिस ना हो। मेरी वीडियोस को लाइक करें और अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ ज़रूर शेयर करें।
हाफ़ टी स्पून नमक की और हाफ़ टी स्पून काली मिर्च की डाल दी है। इसे मिक्स कर लेना है। सलाद जो है वो तैयार हो गया है। मायो एंड चिली सॉस तैयार कर लेते हैं। गोल लाल मिर्च ले लिए छः अदद। मायोनीज़ ले लिए six teaspoon. One teaspoon lemon juice की ले लिए। वन टीस्पून तिल की। हाफ़ टी स्पून वाइट पेपर जाएगा। हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर ले लिए। हाफ़ टी स्पून नमक की ले लिए। ग्राइंडर मशीन ले लिए। गोल लाल मिर्च इसमें ऐड कर देंगे। मायोनीज़ इसमें ऐड कर देंगे। तिल ऐड कर देंगे। लेमन जूस इसमें ऐड कर देंगे। काली मिर्च और नमक ऐड कर देंगे। बहुत ही ज़्यादा मज़े का बनता है chicken shawarma. इंशाल्लाह आप लोगों को इसकी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। हाफ़ टी स्पून काली मिर्च का पाउडर ऐड कर देंगे। मायो एंड चिली सॉस जो है वो तैयार हो गई है। एक और चटनी बना लेते हैं। बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया, पुदीना, हरी मिर्च ले लिए, दही ले लिए, हाफ़ टी स्पून नमक की ले लिए, हाफ़ टी स्पून ज़ीरा ले लिए, ग्राइंडर मशीन ले लिए, दही इसमें ऐड कर देंगे। बारीक चॉप किया हुआ हरा धनिया, पुदीना, हरी मिर्च, नमक की और ज़ीरा ऐड कर देंगे। बहुत ही ज़्यादा मज़े का और बिल्कुल ही सिंपल सी इसकी रेसिपी है। इंशाल्लाह आप लोगों को इसकी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तीन तरह की जो सॉस है वो तैयार हो गई है। टोमेटो केचप भी ले लिया, shawarma ब्रेड ले लिए, या इसे पीटा ब्रेड भी बोलते हैं। हल्का सा इसे फ्राई पैन में रोस्ट कर लेंगे। बटर पेपर ले लिए, shawarma ब्रेड इस पे रखेंगे। मायो एंड जो चिली सॉस तैयार की है वो इस पे रख देंगे। chicken जो हमने तैयार किया है वो इसमें रख देंगे। सलाद इसमें रख देंगे। टमाटो केचप इस पे रख देंगे।
जो चटनी तैयार की थी वो इसमें रख दी है। मज़ेदार से जो हमारे chicken shawarma है वो तैयार हो गए हैं। बहुत ही ज़्यादा मज़े के बनते हैं। इंशाल्लाह आप लोगों को इसकी रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। अब मिलूँगी आप लोगों से अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।